Hello friends, welcome to my channel, this is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट काउंट हम कर सकता है, कौन सा स्टॉक हम ट्रेड कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। First of all happy Holi to everyone. आज हॉलीडे है तो कल मार्केट फिर से खुलने वाला है, तो विल सी कि नहीं मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर सकता है। थोड़ा सा नेगेटिव क्लोजिंग जरूर दिया है, हम लोग इन डिटेल्स में डिस्कशन करेंगे। उससे पहले एप्लीकेशन में मैंने थाउजेंड रुपीज़ का डिस्काउंट कूपन कोड बनाया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दूंगा, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो। लेकिन पहले कोई भी चीज़ें परचेस करने से पहले मेक श्योर आप फाइव पी एम में हो गया, इनसाइड कैंडल से कुछ पैसा अगर बनाए हो तभी सोचना, या फिर एटलीस्ट अगर तीन चार महीने आप मुझे फॉलो किए हो तभी प्लान करना, अदरवाइज आप फ्रीक्वेंसी मैच नहीं कर पाओगे। एंड जी जो तरीके से मैं समझाता हूँ उस तरीके से आप समझ नहीं पाओगे। इट्स ऑलवेज बेटर कि नहीं पहले कुछ पैसा बना लो, उसके बाद फिर आप ये सारे एक्स्ट्रा नॉलेज प्लान करना। अभी करंट लेवल पे अगर आप लोग देखोगे प्रीवियस ट्रेंड क्या है, प्रीवियस ट्रेंड नोट आउट थोड़ा सा बुलिशनेस यहाँ पे दिख रहा है और यहाँ पे एक नेगेटिव कैंडल बनाया है, तो इसको मैं इमीडिएटली सेल करना पसंद नहीं करूँगा। ये सब कैंडल हम लोग सेल करना पसंद करते हैं अगर टॉप में बनाओ। समवेयर अराउंड मार्केट यहाँ पे forty thousand, forty four thousand के ऊपर निकल चुका होता, forty four thousand five hundred, forty five thousand, यहाँ पे अगर कुछ नेगेटिव कैंडल इस तरीके से बनाता अगर, तो हम लोग यहाँ पे शॉर्ट करना पसंद करते हैं। लेकिन in this condition chances are very high कि नहीं फोर्टी वन थाउजेंड राउंड लेवल है, उसके बाद स्विंग मिला होगा तो वहाँ पे ये सपोर्ट ले सकता है, तो थोड़ा सा हम लोगों का भी वेट करना पड़ेगा। अगर चलिए हम लोग अभी फिफ्टीन मिनट चार्ट्स में देखते हैं एग्जैक्टली कहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। करेंट लेवल पे अगर देखेंगे एक कंडीशन में मैं ट्रेड कर सकता हूँ, अगर टू फिफ्टी से लेकर फोर हंड्रेड इसी रेंज के आसपास अगर कहीं पे मार्केट ओपन होता है, हम लोगों का forty one thousand four hundred thirty ये अगर क्रॉस करता है हम लोग प्लान कर सकते हैं। अस्सी से सौ रुपया स्टॉप लॉस होना चाहिए। Forty one thousand five hundred thirty ये हम लोग का पहला टारगेट रहेगा। Then we going to trail it, cost पे ट्रेल करके वेट करेंगे क्या ये सिक्स हंड्रेड या सेवन हंड्रेड के ऊपर अगर क्लोज देता है तभी हम लोग इसको फिर होल्ड करके लेके जाएंगे। अगर मार्केट इमेज, क्योंकि forty one thousand two hundred ये लेवल हो गया, ये क्लोजिंग प्राइस हो गया, फोर्टी वन थाउजेंड हो गया, ये सारे सपोर्ट की तरह काम करेंगे। अनटिल अनलेस फोर्टी वन थाउजेंड के नीचे क्लोजिंग नहीं देता तब तक हम लोग इसको एग्रेसिव सेलिंग नहीं कर सकते। कल अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है, going to wait for a price action के लिए, हाँ ये प्राइस एक्शन बना के क्या फोर्टी वन थाउजेंड के नीचे आ रहा है तभी हम लोग प्लान करेंगे, क्योंकि ये एरिया डिमांड एरिया होने वाला है। आप देख रहे होंगे मार्केट एक कंटिन्यूस फॉल किया, समय अराउंड ऊपर की तरफ गया, यहाँ पे मैंने अपना पोजीशन भी स्क्वायर अप कर लिया था। जितने लोग लाइव ट्रेडिंग देखे होंगे, और एक पॉइंट कि कल मैं लाइव ट्रेडिंग थोड़ा सा पॉसिबल चांसेस आर वेरी है कि नहीं हो पाएगा। क्यों मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मेरा पोजीशन जो था मैं यहाँ पे निकाल दिया था। समय अराउंड ये अकाउंट के अंदर फाइव लाख के आसपास मैंने निकाला एंड जो मेरा पोजिशनल चल रहा था ट्रेंड फॉलोइंग उसके अंदर 59 पॉइंट या 60 के आसपास मैंने यहाँ पे निकाल निकाल दिया है। कल मैं फ्रेश पोजीशन प्लान करूंगा कि नहीं कहाँ पे जा सकता है, स्ट्रैंगल हो गया, स्ट्रैडल हो गया या फिर डायरेक्शनल हो गया, डिपेंड ऑन मार्केट कंडीशन। अगर मार्केट फ्लैट खुलता है तो इसके लिए कल थोड़ा सा लाइव ट्रेडिंग चांसेस है वेरी रेयर कि नहीं हाँ अगर मॉर्निंग आवर के अंदर मुझे खुद मेरे अकाउंट में ट्रेड करना है तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा ट्रेड नहीं प्लान करूँगा। विल सी, अगर कुछ मिलता है तो मैं फिर आपको अपडेट करूँगा, डोंट वरी। यहाँ पे अगर देखेंगे 250 से लेकर 400 के अंदर अगर ये फ्लैट खुलता है इस लेवल पे तो एक ट्रेड हम लोग को मिल सकता है, क्योंकि ये डिमांड एरिया के आसपास है या फिर 200 के आसपास ओपन होता है। Will going to wait 41,430 इसके ऊपर हम लोग प्लान करेंगे इमीडिएटली बाई करने के लिए, क्योंकि ये एरिया के आसपास हो सकता है कि कल क्लोजिंग बहुत अच्छा मिल जाए और इसके ऊपर निकल जाए। अगर मार्केट साइडवेज जा रहा है, यहाँ पे इस तरीके से जा रहा है, तो एक या दो दिन के बाद हम लोग को फिर बड़ा ट्रेंड अपसाइड मिलेगा, क्योंकि 41,000 के ऊपर एनीथिंग ये होल्ड कर रहा है मतलब आने वाले टाइम में ऊपर जाएगा। कल अगर बहुत तेज़ी से निकाल देता है, 41,000 के नीचे क्लोज होता है, तो आने वाले टाइम में हम लोग अच्छे से सेल कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर सेल अप आ गया, इसके नीचे आ गया, तो बहुत बड़े टारगेट भी देखने मिल सकते हैं। तो कल का क्लोजिंग थोड़ा सा वेट करते हैं, क्या 41,000 के नीचे हो रहा है सेलिंग के लिए, एग्रेसिव सेलिंग के लिए। अगर यहाँ पे वेट कर रहा है तो हम लोग वेट करेंगे 41,430 कब क्रॉस करेगा तभी हम लोग ट्रेड करेंगे। चलिए अभी हम लोग nifty देख लेते हैं। nifty उतना ज़्यादा बेंड हुआ नहीं था, इस तरीके का एक्सपेक्टेशन मेरा bank nifty था। अगर bank nifty इस तरीके से वेट करता तो फिर मैं अपना पोजीशन होल्ड कर लेता, लेकिन bank nifty कंटिन्यूसली अपने जो गैप था उसको फिल करने के लिए आ रहा था, तो इसके लिए मैंने उसको एक टाइम पे निकाल दिया। और कौन से टाइम पे निकाला चलिए मैं आपको बता देता हूँ, so that you will get an idea. ये कंटिन्यूस मोमेंटम में मैं कभी निकालता नहीं हूँ। और यहाँ से जब पुल बैक हुआ था उसके बाद यहाँ पे ये जब सस्टेन नहीं कर पाया, समवेयर अराउंड इसी लेवल के आसपास मैंने निकाला। जनरली क्या होता है, यहाँ से कंटिन्यूस मोमेंटम तो हो गया, यहाँ से अगर वेट करके फिर ऊपर की तरफ निकल के 41,500, 600 अगर ये क्लोज करता तब मैं इसको होल्ड करने वाला था, लेकिन ये नीचे की तरफ प्राइस एक्शन जब बनाना स्टार्ट कर दिया, कंटिन्यूसली लोअर लो फॉर्मेशन करना स्टार्ट कर दिया, मैं इसको फिर निकल गया क्योंकि मेरा डिजायर्ड टारगेट मुझे मिल चुका था। तो चलिए अभी हम लोग nifty देख लेते हैं। nifty अगर देखेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पे एक गैप है, यहाँ पे एक गैप है। तो कल अगर मार्केट इमेजिन करो कि नहीं आपको थोड़ा सा गैप डाउन कहीं पे मिलता है इसी इसके नीचे सेवनटीन थाउजेंड सिक्स सेवेंटी फाइव के आसपास, इस लेवल के आसपास अगर कुछ गैप डाउन मिलता है तो एक ट्रेड हम लोग को मिलेगा ये गैप क्लोजिंग के लिए। 17,600 के आसपास एक गैप क्लोजिंग करने आ सकता है, तो हो सकता है कि नहीं 40-50 पॉइंट नीचे मिल जाए, फिर उसके बाद ये स्लो एंड स्टेडी इसी लेवल पे होल्ड करता रहेगा। तो बड़ा सेलअप हम लोग प्लान नहीं करेंगे, बड़ा सेलअप प्लान करेंगे जब ये 550 या 500 के नीचे कुछ क्लोजिंग दे दे कि नहीं डेली चार्ट के अंदर इसके नीचे क्लोज आ गया तभी हम लोग प्लान करेंगे। अगर कल होल्ड कर जाता है, इमेजिन करो 700 के ऊपर 750 इसी लेवल के आसपास कहीं पे गैप अप खुला या फ्लैट खुला, इस रेंज के आसपास खुला, तो still it's a buying scenario, तो हम लोग बाई कर सकते हैं 17,750 के ऊपर निकलते ही साथ हम लोग प्लान कर सकते हैं। बीस से पच्चीस रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू हम लोग का टारगेट रहेगा, पहला टारगेट रहेगा 17,800 और ट्राई करेगा कि नहीं मार्केट इसके ऊपर क्लोज देने के लिए, सो that आने वाले टाइम में और कंटिन्यूस मोमेंटम आ पाए। फ्लैट खुले या गैप अप खुले पॉजिटिव साइड हम लोग प्लान करेंगे, लेकिन अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है तभी थोड़ा सा हम लोग प्राइस एक्शन देख के सेल कर सकते हैं। मार्केट अभी भी जो लेवल पे ट्रेड कर रहा है इट्स इन पॉजिटिव साइड, लेकिन एक मेरे माइंड में बार बार आ रहा है कि नहीं विक्स और विक्स ट्रेडिंग बारह रुपये या इसके आसपास कुछ ट्रेड कर रहा है। इंडिया विक्स अगर आप देखोगे बारह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, विच इज अगर आप डेली चार्ट्स के अंदर देखोगे बहुत ही नीचे ट्रेड कर रहा है और ये बहुत टाइम के बाद हुआ है। अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट लोएस्ट फॉर्म के आसपास ट्रेड कर रहा है। जनरली जब मार्केट फॉल होना स्टार्ट होता है तो ये विक्स ऊपर जाना स्टार्ट होता है और प्रीमियम जिस तरीके से अभी दिख रहे हैं बहुत कम प्रीमियम है, तो चांसेस है कि नहीं आने वाले टाइम में एक या दो महीने के बाद हमको बड़ा एक डाउनफॉल देखने के लिए मिला। I don't know कौन से लेवल पे मिलेगा, लेकिन अभी तक चार्ट पैटर्न वो बोले नहीं है, इसके लिए मैं शॉर्ट नहीं कर पा रहा हूँ। हाँ, अगर कुछ कल का सिनेरियो अगर मिल गया 41,000 के नीचे क्लोज कर दिया, इसके नीचे अगर क्लोजिंग करना स्टार्ट कर दिया तो फिर हम लोग प्लान कर सकते हैं कि आने वाले टाइम में और थोड़ा सेलिंग के लिए प्लान करें, क्योंकि मार्केट कहीं ना कहीं अपने आप को होल्ड कर रहा है और ऊपर की तरफ अगर जा नहीं पा रहे, कहीं ना कहीं इसको जाना है। यहाँ पे एक चैनल ऑलमोस्ट क्रिएट कर चुका है, इसी लेवल के आसपास वेट कर रहा है, रेजिस्टेंस के आसपास है। अगर यहाँ से सेल ऑफ आता है तो एक या दो दिन के अंदर हमको समझ में आ जाएगा और इंडिया विक्स भी राइज करना चाहिए। अगर ये राइज करता है तो फिर हम लोग उसी फेवर में ट्रेड कर सकते हैं सेलिंग के साइड। अदरवाइज हो सकता है कि नहीं और दस पंद्रह दिन या एक महीने के आसपास मार्केट थोड़ा सा और ऊपर जाने के बाद सेल ऑफ आए, लेकिन एक सेल ऑफ पेंडिंग है, ये साल के अंदर हो सकता है कि नहीं एक सेल ऑफ आ जाए जिस तरीके से इंडिया विक्स रिएक्ट कर रहा है। प्रीमियम इतने कम है कि नहीं ऑप्शन सेलर भी डरेगा सेल करने के लिए, बहुत कम प्रीमियम है, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं ट्रेंड हो सकता है। अगर नेगेटिव साइड ट्रेंड मिला तो प्रीमियम भी बढ़ेंगे, इंडिया विक्स भी बढ़ेगा। विल सी, अभी के लिए थोड़ा सा वेट कीजिए, ये ना हो कि नहीं हर एक लेवल पे आप ये ऊपर की तरफ आठ सौ हज़ार पॉइंट चला गया आप सेलिंग करते रहे कि नहीं हाँ मार्केट विक्स नीचे है हम सेल करते रहेंगे, तो ये साइकोलॉजी पॉइंट थोड़ा साइड में रखो, सारी चीज़ें देखो, लेकिन ट्रेड व्हाट यू सी. अभी मार्केट क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे एक सपोर्ट है 41,200 के आसपास सपोर्ट है, 41,000 राउंड लेवल है। अगर मार्केट को नीचे आना है कि नहीं, आप ये सोच रहे हो कि नहीं मार्केट फिर से जो स्विंग बनाया था 40,000 हो गया या फिर 39,500 उसके नीचे जाएगा, तो फिर पहले ये 300 पॉइंट तो आने दीजिए, 41,000 के नीचे कुछ क्लोजिंग होने दीजिए, फिर हम लोग प्लान करेंगे। एवरी राइज पे अगर आप सेल करोगे तो फंस सकते हो कि नहीं, आप जो अपसाइड का मोमेंटम होगा उसको ही मिस कर सकते हो। इट्स ऑलवेज बेटर यहाँ पे खुला दैट मीन्स मार्केट सस्टेन कर रहा है, गैप अप खुला तो मार्केट सस्टेन कर रहा है, गैप डाउन खुला एक साइन है मार्केट सेल ऑफ आ रहा है, लेकिन कल क्लोजिंग हो जाए इसके नीचे तब हम लोग कंफर्म कर सकते हैं हाँ थोड़ा सा नेगेटिव साइन हो चुका है। आई होप ये सारे प्राइस एक्शन पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके से आप प्लान कर सकते हो। और नेक्स्ट स्टॉक है, पहला स्टॉक है जे एस डब्ल्यू स्टील। अगर आप लोग देखोगे थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा होगा, कंटिन्यू सेलिंग आया, पुल बैक था, उसके बाद ये प्राइस एक्शन फिर से नेगेटिव दिख रहा है और समवेयर अराउंड ये लो है, तो एक रिटेस्ट करने के लिए आ सकता है six hundred seventy three seventy two, इसके नीचे हम लोग प्लान कर सकते हैं। तीन से चार रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है बायोकॉन। अगर आप लोग देखोगे सिमिलर पैटर्न में यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, अगर यहाँ से नीचे आता है तो लोअर लो फॉर्मेशन रहेगा, तो हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं 222 या 24 तक चांसेस से आ सकता है। 225 के नीचे हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं, एक से दो रुपया स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा।
नेक्स्ट स्टॉक है हैवेल्स इंडिया, बहुत ही अच्छा पैटर्न आपको दिख रहा होगा, एक ही रेंज के अंदर बहुत टाइम तक ट्रेड किया, ब्रेकआउट हुआ फेल हो गया, ब्रेकआउट हुआ फेल हो गया, ये फिर सेकंड टाइम अटेम्प्ट कर रहा है और इस टाइम पे प्राइस ऊपर गया, दो दिन वेट किया, फिर ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है, चांसेस आर वेरी हाई अगर यहाँ से ये निकल जाता है तो फिर ये ट्राई करेगा 1240 के ऊपर क्लोजिंग देने के लिए, सो दैट अगर इसके ऊपर कुछ क्लोजिंग दे देता है तो फिर ये जो स्विंग है, ये जो सेलर यहाँ पे एक्टिवेट हो रहे हैं, यहाँ पे और एक्टिवेट ना हो और इसके ऊपर एक स्विंग बना दे, एक अच्छा मोमेंटम प्लान हो सकता है। वन टू टू सेवन से लेकर टू नाइन के बीच में हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। सेवन टू एट रुपीज़ का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो चलो लाइक है फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.